हिंदी। हिंदी में हमें बच्चों को कब स्टार्ट करनी है, कैसे करानी है, क्या सबसे इजी मेथड है जो बच्चे लिखना जल्दी सीख जाएं हिंदी, और कैसे हमें स्टार्ट करना है, आज ये सारे पॉइंट्स हम क्लियर करने वाले हैं। अब हम कैसे क्लियर करेंगे? सबसे पहले हमें बच्चों को हिंदी के स्वर सिखाने हैं, बोलना भी और लिखना भी। मीन्स ए, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ए, ओ, ओ, अ, अ। तो हमें सबसे पहले ये स्वर सिखाने हैं, बोलना और लिखना। लिखना कैसे सिखाने और कब से हमें स्टार्ट कर देना चाहिए। ज़्यादातर स्कूल में यूकेजी में हि-, हिंदी आती है, लेकिन आप कोशिश कीजिए कि उसको एलकेजी से ही हिंदी लिखना सिखाएं। अगर आप ये मेथड फॉलो करेंगे, ये डॉट्स फॉलो करेंगे, तो हंड्रेड परसेंट आप एलकेजी में बच्चे को हिंदी लिखना सिखा पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि बच्चों के लिए हिंदी किस में लिखना इजी होता है। देखिए, ये मैंने ली है इंग्लिश की फाइव लाइन Notebooks. बच्चों को हिंदी सिखाई जाती है फाइव लाइन Notebooks में इंग्लिश की। तो इसके क्या डॉट्स लगाने हैं आपको और किस तरीके से बच्चों को सिखाना है। ए, ए के लिए ऐसे थ्री डॉट्स लगाई जाती हैं, curve, curve and slanting, slipping, standing. जो हम इंग्लिश में यूज़ करते हैं ना स्लिपिंग, स्टैंडिंग अल्फ़ाबेट्स बनाने में, वही मेथड हमें इसमें यूज़ करना है। आ बनाना देखिए आप, कर्व, कर्व और ये यहाँ तक लेकर आना है बच्चों को। Slipping, standing, one more standing and slipping. हमने देखा है ऊपर के रेड लाइन और नीचे के रेड लाइन हमने छोड़ दिए। इन जो बीच की थ्री Lines होती हैं इसमें हम बच्चों को लिखना सिखाते हैं। ई की आप डॉट देखिए ध्यान से, सिर्फ ऊपर की स्टैंडिंग की सिर्फ दो डॉट लगानी है, वन एंड टू। तो यहीं से बच्चा बनाएगा स्टैंडिंग, कर्व, एस के जैसे। आप बच्चों को बोल सकते हैं एस के जैसे बनाए, and curve and slipping, standing, S के जैसे ई एंड स्लिपिंग। ऊ, ऊ के लिए देखिए हमें क्या करना है। ऊ के लिए भी हमें आ वाली थ्री डॉट्स लगानी है, कर्व, कर्व एंड कर्व, ऊ। बड़े ऊ के लिए भी हमें सेम डॉट लगानी है, थ्री, टेल लगानी है उसकी, बड़े ऊ की टेल। री, री बहुत मुश्किल लगता है देखने में, लेकिन बच्चे बहुत, अगर आप इस तरीके से कराएंगे तो हंड्रेड परसेंट बच्चे बहुत जल्दी सीख जाएंगे। सिर्फ डॉट डॉट लगानी है री के लिए आपको। स्टैंडिंग, और बच्चों को बोलिए ऐसे टू, टू स्लांटिंग लाइन बनाएं, फिर एक और स्लांटिंग लाइन, यहीं से इसी मिडिल डॉट से हल्का सा एक कर्व और एक one more curve and slipping. री। ए के लिए, ए के लिए हमें दो डॉट यहाँ लगानी है और थ्री डॉट्स हमको यहाँ लगानी है। इसका मतलब हम इसको बनाएंगे standing, slanting, standing and slanting, हल्का सा स्लिपिंग।
ऐसे ऐनक के लिए भी हम यही डॉट लगाएंगे, स्टैंडिंग, स्लांटिंग, स्टैंडिंग एंड हल्के से स्लांटिंग, स्लीपिंग। अब आ गई ए में मात्रा। मात्रा हम बच्चों को सिखाएंगे ऐसे, ओ की मात्रा ऐसे सिखाएंगे हम राउंड करके। कुछ parents बच्चों की मात्रा को जो सिखाते हैं वो इस तरीके से भी सिखाते हैं, कुछ स्कूल में स्लांटिंग एंड फिर कर्व। आप ये भी सिखा सकते हैं, दो मेथड हैं इसके, आप इस तरीके भी सिखा सकते हैं। और ये तरीका जो दूसरा है जो मैं बता रही हूँ वो है कि बच्चों को स्टार्टिंग से ही मात्रा सही लगा, सही तरीके से लगानी आ जाए। कर्व एंड स्लांटिंग, हल्का सा वो कर्व ले एंड स्लांटिंग, इस तरह से एक ही मात्रा लगाएं। ओ, ओ के लिए भी हमें वही थ्री डॉट्स लगानी है, curve, curve, slipping, standing, standing and दो मात्रा इस तरीके से, एक मात्रा लगाई ओ के लिए, curve, slipping, standing, standing, O, अंग, स्लिपिंग एंड ऊपर एक dot, standing, slipping and two dots. तो ये हमारे हिंदी के स्वर जिसे हम इजीली बच्चों को एलकेजी से ही लिखना सिखा सकते हैं। इसमें हमने देखा है ए, आ, छोटी ई, बड़ी ई, बड़ी ई की कर्व हम रह गई, स्टैंडिंग, स्लिप एस के जैसे एंड ऊपर कर्व। इस तरीके से हम बड़ी सिखाएंगे, बड़ी ई, ऊ, बड़ा ऊ, री। री एक बार और देख लीजिए किस तरीके से बनाना है हमें, सिर्फ standing line, standing, curve, curve, slanting and curve, one more curve and sleeping. री, ए, बड़ी ए, ओ, ओ, अंग, एन। तो ये है हमारे हिंदी के स्वर जिसे हम इन मेथड को यूज़ करके, इस डॉट्स को यूज़ करके बच्चों को बहुत आसानी से हिंदी के सारे स्वर लिखना सिखा सकते हैं। तो आज हम सिर्फ स्वर देखेंगे, इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो बनेगी उसमें हम व्यंजन देखेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, ये मेथड अच्छा लगे, आप बच्चों।